हाय दोस्तों, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे हो। दोस्तों, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं World Geography, जो कि एक ऐसा subject है जिसके बारे में कौन नहीं जानना चाहेगा कि विश्व भूगोल क्या है, क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं। ऐसी कई चीज़ें हैं जो हमें सरप्राइज़ करती हैं, हमें स्तब्ध कर देती हैं, हम आश्चर्यचकित होते हैं देख के इनकी सुंदरता को। तो उसी subject से कुछ, अ, एक टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम, Continents and Countries, जिसके बारे में हम देखेंगे कॉन्टिनेंट्स क्या हैं, कैसे बने हैं और ये टर्म जो है कहाँ से डेवलप हुआ और कितने देश हैं। ऐसी कई चीज़ें हम इसके बारे में देखने वाले हैं। वीडियो शॉर्ट रखने की कोशिश करी है मैंने, बट फुल ऑफ इंफॉर्मेशन दोस्तों। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम जान रहे हैं यहाँ पे कि कॉन्टिनेंट्स बने कैसे। दोस्तों देखिए, एक पहले एक सुपर करीब, अ, 335 मिलियन ईयर्स अगो की बात है करीब, अ, ये अर्थ जो है एक सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था, जिसका नाम क्या था? उसका नाम था पैंजिया। ये वर्ड दिया किसने? अल्फ्रेड वेजनर, जो कि क्या है, एक जर्मन मेटियोलॉजिस्ट, जियोलॉजिस्ट हैं। तो इन्होंने अपने book origin of continents and ocean में इसके बारे में बताया और ये बताया कि, अ, ये पैंजिया से स्प्लिट हुआ है और पैंजिया से स्प्लिट होके दो भाग में बट गया। जैसे ऊपर वाला पार्ट हो गया यूरोप को लेके चला गया, नीचे वाला पार्ट जो है गोंडवाना लैंड हो गया, जिससे बाद में और फर्दर स्प्लिट हो होके ये जो हम कॉन्टिनेंट्स देखते हैं दोस्तों, ये सब बने हुए हैं। तो ये आप इसको जो है वीडियो पॉज करके इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। मैंने कुछ अंडरलाइन कर रखा है यहाँ पे, काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो कैसे हम इसको रिलेट कर सकते हैं कि इस सुपर कॉन्टिनेंट का पार्ट थे। जैसे आप ये देख पाओ कि ये अफ्रीका का रीजन है, ये वाला पोर्शन। अब ये देखिए यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका से यहाँ से मिलता होता नजर आ रहा है इधर से, और ऐसे ही ये ब्राज़ील का इधर का पोर्शन जो है यहाँ पर देखिए अफ्रीका के यहाँ से। तो ये इससे ये दिखाता है कि ये सब पार्ट एक साथ में थे, बट अब क्या हो रहा है कि वो दूर जा रहे हैं या पास हो रहे हैं, तो इस तरह से ये प्रोसेस हो रहा है। तो इसी से एक टर्म आता है जो कि यहाँ पे आप पढ़ोगे इसमें बीच में, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट के बारे में। तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट क्या है, मैंने यहाँ पे आपको एक इसका शॉर्ट लगा रखा है यहाँ पे कि आपको पता है कि अर्थ एक सिंगल कंटिन्यूअस लेयर नहीं है, ये कई लेयर से मिलकर बनी हुई है, जैसे जिग्स ऑफ पजल की तरह जिसको हम जोड़ते से, ये देखिए करीब 250 मिलियन ईयर्स की बात है, ये ऐसा था। तो मतलब इसके पहले और क्लोज रहा होगा ये, तो ये स्प्लिट होता जा रहा है। क्यों हो रहा है? जैसे कि यहाँ पे देखो, currents of molten rock rise up through the mantle like boiling, जैसे पानी उबलता है ना, तो जो उसके कन्वेक्शन सेल्स होते हैं वो क्या करते हैं, या तो दूर करेंगे या पास करेंगे, तो वो चीज़ यहाँ पे भी आ रही है, या तो प्लेट्स दूर जा रही हैं या पास आ रही हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, न कई नेचुरल इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिक चीज़ें हो रही है, जैसे अर्थक्वेक हो गया, वोल्केनोज हो गए, इग्नियस रॉक्स का फॉर्मेशन, मेटामॉर्फिज्म हो गया, माउंटेन बिल्डिंग प्रोसेस हो गया। तो ये सब चीज़ें बिकॉज ऑफ दिस ड्रिफ्ट की वजह से होती हैं। तो, अ, देखा जाए 10 क्रस्टल, अ, प्लेट्स हैं दोस्तों, इसके मैंने यहाँ पे डाल रखा है आपका Pacific, Antarctica, Indian, African, South American, Nazca, North American, Eurasian, Cocos and Australian. तो दोस्तों ये कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट के बारे में था। तो हम अब देख लीजिए, जैसे आप ये देख रहे हो, ये एक व्यू है कि हमारा कॉन्टिनेंट कहाँ, कि, कि कितने 7 कॉन्टिनेंट्स आपके यहाँ पे देखिए, Asia, Europe, Africa, North America, South America, Antarctica, Australia. तो ये सब चीज़ें इसके बारे में जानेंगे। अब देखिए फटाफट कॉन्टिनेंट्स इन डिक्रीजिंग ऑर्डर।
डिक्रीजिंग मतलब सबसे बड़ा पहले, उसके बाद उससे छोटा, फिर सबसे छोटा लास्ट में। तो सबसे पहले दोस्तों एशिया है जिसमें हम लोग रहते हैं, फिर अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, फिर South America, Antarctica, Europe and Australia. दोस्तों आपको ऑर्डर ज़रूरी है याद रखना, कई बार आपके पेपर में ssc में, ntpc में इसमें पूछ लिया जाता है, तो आप अपने माइंड में चीज़ों को एक ऑर्डर बना के याद कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। अब हमारे दिमाग में ये आता है कि जैसे इतनी, इतने कॉन्टिनेंट्स हैं तो कितने देश होंगे, तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है, बट आपको एग्जैक्टली कैसे पता है कितने देश हैं, क्या आप जानते हो? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर डिपेंड करता है कि किस वे में ये आंसर को डिमांड कर रहा है। जैसे अलग-अलग गवर्नमेंट के हिसाब से या उस देश के या फिर इंस्टीट्यूशन जो वहाँ पे हैं उनके हिसाब से अलग आंसर हो सकते हैं। जैसे यूएन एक अलग बॉडी हो गई, जैसे हम बात करें चाइना की बात करते हैं, चाइना में दो ऐसे, अ, ऐसे पार्ट हैं जहाँ पे डिस्प्यूट चल रहा है। जैसे हम बात करें तिब्बत की, तिब्बत अपने आप को इंडिपेंडेंट मानता है बट चाइना कंट्रोल है। या फिर ताइवान की बात करें तो वहाँ भी ऐसा ही चल रहा है। तो ऐसे आ, कुछ देश हैं जो इंडिपेंडेंट बट कोई वहाँ पे अपनी पावर दिखाता है, जो पावरफुल कंट्री है। तो इस तरह से देश अलग-अलग हो सकते हैं। डेफिनेशन डिपेंड करती है कैसे आप डिफाइन करना चाहते हैं। जैसे अब यहाँ पे हम बात करें यूएन के हिसाब से दोस्तों 195 कंट्रीज आर देयर, ठीक है। 195 कंट्रीज में 193 कंट्रीज ऐसी हैं जो इसके परमानेंट मेंबर्स हो चुके हैं, ठीक है। लेकिन दो में कंट्रीज ऐसे हैं, एक है the Holy See and the state of Palestine, ये दोनों इसके अभी ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं। तो ये आपका तो हो गया ssc के हिसाब से या फिर आपके कर, वैसे जी के क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है। तो 193 कंट्रीज हैं जो इसके मेंबर्स हैं और टू ऑब्जर्वर हैं, टोटल 195 कंट्रीज हो गई। तो ये आपका हो गया किसका, कितनी कंट्रीज हैं एज पर यूएन या जो हम ऑफिशियली जानते हैं। और वैसे देखा जाए, अब देखो यूएन की बात आ गई है तो आपके लिए कुछ क्वेश्चंस हैं दोस्तों, आप इसके आंसर्स आपको कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। जैसे यहाँ पे देखिए, ये what is UN council, when was it made, headquarter कहाँ है, क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी, इसके कौन-कौन से ऑर्गन है या बॉडीज़। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, एग्जाम में ज़रूर आता है, तो मेक श्योर आपको इसके बारे में पता हो। अपने आंसर को आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। उसके बाद में हम आते हैं कंट्रीज़ विद कॉन्टिनेंट, जैसे हम बात कर रहे थे। अब यहाँ पर देखिए, ये मेरी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से जो हमने सर्च किया, मैंने अब तक जो पढ़ा था कि 50 कंट्रीज़ एशिया में है, 54 अफ्रीका में है, 23 नॉर्थ अमेरिका, 12 कंट्रीज़ यहाँ पे साउथ अमेरिका, और फिर 12 है अंटार्कटिका में, यूरोप में 50 कंट्रीज़, एक यहाँ पे 200 प्लस हो जा रहे हैं, बट हमने पीछे पढ़ा कि 195 है। तो ये चीज़ें हैं जो थोड़ा सरप्राइजिंग है, बट ये है फैक्ट है ये। तो देखिए यहाँ पर आंसर वेरीज अकॉर्डिंग डेफिनेशन क्या है। जैसे जहाँ पे पार्शियल रिकॉग्निशन के हिसाब से 201 कंट्रीज़ हैं, 204 से 207 हैं दी फैक्टो सोवरेन स्टेट, ठीक है, जो सेल्फ डिक्लेयर्ड कंट्रीज़ हैं। 249 ऐसी हैं जो आईएसओ स्टैंडर्ड के हिसाब से, ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से दो सौ उनचास हैं और 211 कंट्रीज ऐसी हैं जो फीफा के लिए एलिजिबल वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट करती हैं, कर सकती हैं। 206 कंट्रीज हैं ओलंपिक नेशंस में जो ओलंपिक नेशंस में आ सकते हैं। 195 हैं जो सोवरेन स्टेट्स है जो आपको एज पर यूएन थे। तो ये चीज़ें थी दोस्तों आपके कंट्रीज़ के लिए, ठीक है। तो एक यहाँ से अब क्वेश्चन आ जाता है, जैसे हम बात कर रहे थे अंटार्कटिका के बारे में, मन में तो क्वेश्चन उठता होगा क्या वहाँ पे कोई देश है? तो ऑफिशियली देखा जाए वहाँ पे दोस्तों एक भी कंट्री नहीं है, बट अभी जैसे मैंने पीछे डिस्कस किया कि वहाँ पे बारह देश हैं, तो उसके पीछे का इतिहास दोस्तों ये है कि नाइनटीन फिफ्टी नाइन तक ट्वेल्व कंट्रीज़ एक साथ आई थी, जिनमें कौन कौन थे? अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, बेल्जियम, चाइल और the French Republic, Japan, New Zealand, Norway and US, आपका यूनियन ऑफ साउथ अफ्रीका और आपका Union of Soviet Socialist Republic and the UK, Northern Ireland and US. तो ये सब बारह देश जो है साथ में आए और इन्होंने अंटार्कटिका ट्रीटी साइन किया था। तो जिसका मेन तीन जो है वो क्या था? No military presence, no mining, no nuclear explosion. तो उस एरिया को पीसफुली मतलब चीज़ों को एक्सप्लोर करने के लिए किया गया, रिसर्च के लिए किया गया। तो ये बारह देशों ने एक ट्रीटी, तो कई जगह आप आंसर पाओगे कि अंटार्कटिका में ट्वेल्व कंट्रीज़ हैं, बट वैसे देखा जाए तो सात ऐसे देश हैं जो वहाँ पे अपना टेरिटरी दिखाते हैं। तो कई जगहों पे आपको अंटार्कटिका में सात कंट्रीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी, जैसे यहाँ पे फ्रांस का है, यूके है, न्यूजीलैंड है, नॉर्वे है, ऑस्ट्रेलिया है, चाइल है और आपका अर्जेंटीना है। ये सात कंट्रीज़ के यहाँ पे टेरिटरीज़ के नाम भी दे रखे हैं दोस्तों, तो आप इसको देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद में वीडियो कैसी थी दोस्तों प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिए, बताइए। आई होप मुझे आपको आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी और, और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव videos के लिए दोस्तों प्लीज़ Subscribe करना नहीं भूलें और दोस्तों शेयर ज़रूर करिए और आपका सजेशन एडवाइस मोस्ट वेलकम दोस्तों। धन्यवाद, ऑल द बेस्ट.